Hi guys, what's up and welcome back to Gravity Circle. मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? सब कुछ बढ़िया, सब कुछ ठीक? चलो, सो थर्मोडायनेमिक्स नाम का चैप्टर खत्म हो चुका है एंड हम लोगों ने थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर को सच में बहुत अच्छे लेवल पर पढ़ा, बहुत डिटेल में पढ़ा। एंड गाइस, अब हम लोग आज की क्लास में स्टार्ट करने वाले हैं हमारा चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है equilibrium. Equilibrium chapter number seven, NCERT class 11th या स्टेट बोर्ड्स में EQUILIBRIUM नाम का चैप्टर होगा। और ये chapter I will definitely say आपके थर्मोडायनेमिक्स से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत इजी चैप्टर है, सुपर इजी चैप्टर, लेकिन थोड़ा सा लेंदी। तो प्यारे बच्चों, इस चैप्टर के अंदर बेसिकली हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं, हम इस चैप्टर के अंदर किसी भी चीज में बैलेंस बनाना सीखेंगे। आप लोगों ने बैलेंस तो देखा ही होगा, तराजू, बस हम उस तरीके का इसके अंदर एक बैलेंस बनाना सीखेंगे। मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देता हूं। आप लोगों ने सोचा होगा कि आप लोग सांस जब लेते हो, जब हम लोग इनहेल करते हैं तो हमारी नाक के थ्रू हमारी बॉडी में क्या जाता है, ऑक्सीजन नाम की गैस। वो ऑक्सीजन कहाँ जाती होगी? वो ऑक्सीजन आपकी नोज से होती हुई आपके लंग्स में जाती है। नाउ गाइस, लंग्स में क्या है? लंग्स में नसों का गुच्छा है, यानी जो आपकी बॉडी में जो नसें होती है ना, जो वेसल्स होती है जिसमें ब्लड फ्लो होता है, उसके बहुत सारे गुच्छे बने हुए, लम्प्स बने हुए हैं। और जैसे ही आप सांस लेते हो, ये सांस आपके लंग्स में जाती है, ये ऑक्सीजन आपके लंग्स में जाता है और डिफ्यूजन के थ्रू वो आपके लंग्स में से आपके ब्लड में ट्रांसफर कर दिया जाता है और ये ब्लड कहलाता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक उसी समय जब ऑक्सीजन आपके ब्लड में जा रहा होता है, आपका ब्लड उसके अंदर मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स को दे देता है। मतलब यहां पर लेन देन चलता है, ब्लड ऑक्सीजन लेगा तो बदले में कार्बन डाइऑक्साइड देगा। तो लंग्स ने अपना ऑक्सीजन ब्लड को दे दिया और ब्लड ने अपना कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स को दे दिया। आपने सांस छोड़ी, CO2 आपकी बॉडी से बाहर। अब वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके पूरी बॉडी में फ्लो करेगा। अब गाइज, यहां पर हम लोगों को जिंदा रहने के लिए हमारे ब्लड के अंदर एक स्पेसिफिक मात्रा में ऑक्सीजन का होना जरूरी है और हमारी बॉडी थ्रू आउट इस बैलेंस को बनाए रखती है। कैसे, मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लो आपके पास में 100 ml ब्लड है और उस 100 ml ब्लड में मुझे 20 ml ऑक्सीजन चाहिए, अब मान लीजिए आप अभी आपके घरों में आप कोई ज़्यादा एक्सरसाइज वगैरह नहीं कर रहे हैं, आप आराम से बैठे हुए हैं, तो अभी वो बैलेंस आपकी बॉडी में आराम से बना हुआ है। अब सडनली एक दिन आपको जोश चढ़ता है कि भैया आज तो एक्सरसाइज करेंगे, और आप एक्सरसाइज करने लगते हैं, तब क्या होता है, आपके मसल्स को एक्सरसाइज करने के लिए ज़्यादा ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, तो आपका ब्लड ज़्यादा ज़्यादा ऑक्सीजन आपके मसल्स को पहुंचाता है, तो आपके ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल डिक्रीज हो गया, क्योंकि उसने अपने अंदर जो ऑक्सीजन होना था वो तो मसल्स को दे दिया, तो आपकी सांसें तेज चलने लग जाती, हाँ वैसे हाफने लग जाते हैं, मतलब आपकी बॉडी लगातार आपको बोलती है जल्दी जल्दी सांस ले भाई, क्योंकि हमें ऑक्सीजन को मेंटेन करना है। तो अगर ये EQUILIBRIUM इस दुनिया में नहीं होता तो शायद हम लोग एक्सरसाइज करने के बाद ऐसी बॉडी वॉडी नहीं बना पाते, उल्टा हम लोग मर जाते, क्योंकि हमारी बॉडी में ब्लड का लेवल में, हमारे ब्लड के लेवल में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता। ठीक उसी तरह कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए अच्छी नहीं है, लेकिन हमारी बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड बनती है एज अ बाय प्रोडक्ट। जब हम खाना खाते हैं तो खाने से हमारी बॉडी एनर्जी निकालती है और वेस्ट प्रोडक्ट के तौर पर, बाय प्रोडक्ट के तौर पर CO2 बनाती है। अब CO2 हमारी बॉडी में रहेगी तो हमें घुटन महसूस होगी, इसलिए हमारी बॉडी जल्दी जल्दी क्या करती है, ऑक्सीजन अंदर लेती है और CO2 बाहर फेंकती है। जब आप एक्सरसाइज करते हो तो आपके मसल्स को ऑक्सीजन लगती है, तो जितनी ज्यादा ऑक्सीजन लगेगी उतनी ज्यादा CO2 छोड़ेगी, तो आपकी बॉडी में आपकी सांस तेज चलना, जल्दी जल्दी ऑक्सीजन खींचता है और जल्दी जल्दी CO2 बाहर फेंकता है। ये इक्विलिब्रिया है, ये EQUILIBRIUM बना हुआ है, समझ में आ रही है? यानी एक प्रॉपर बैलेंस बना हुआ है यहां पर आपकी बॉडी में ब्लड में ऑक्सीजन और CO2 का। और अगर ये डिस्टर्ब हुआ तो इट मे बी टॉक्सिक, ये हमारी लाइफ के लिए खतरा हो सकता है। आपने सुना होगा अभी कोरोना के केस में बॉडी में ऑक्सीजन की कमी होने लगती है क्योंकि सांस लेने में दिक्कत होती है और पेशेंट मर जाता है, उनको वेंटिलेटर लगाते हैं तो भी नहीं बच पाता। मतलब आप समझ रहे हो ऑक्सीजन का लेवल, ऑक्सीजन का बैलेंस बनाए रखना हमारी बॉडी में कितना जरूरी है। तो प्यारे बच्चों, ये जो EQUILIBRIUM नाम का चैप्टर है, it is having a very importance in our life. हम इसके अंदर लाइफ में यूज होने वाली हर वो चीज देखेंगे जिसमें हमें बैलेंस बनाना है, ठीक है। तो गाइज आई होप आपको Introduction का ये सारा पॉइंट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलो सुपर कूल। अब गाइज आगे चलते हैं थोड़ा सा, मैं आपको एक और बात बताता हूं। आपने देखा होगा जैसे कि वाटर है, वाटर अभी किस फॉर्म में पड़ा हुआ है? लिक्विड फॉर्म में। धीरे धीरे वाटर जो है वो वेपोराइज होकर अपने वेपर फॉर्म में चला गया। लेकिन प्यारे बच्चों, अगर आप इस पूरी प्रोसेस को, अगर आप इस पूरी प्रोसेस को एक क्लोज्ड सिस्टम में कर रहे हो, ओपन नहीं, क्लोज सिस्टम में कर रहे हो, तो एक टाइम पीरियड के बाद आप लोगों को ये लगने लगेगा कि शायद ये प्रोसेस रुक गई है, यानी वाटर वेपर में बदलना रुक गया है। शुरू में तो आपको क्या दिखेगा कि भैया वाटर के लिक्विड पोर्शन का लेवल कम हो रहा है, इस वाटर का लेवल कम हो रहा है, यानी आपने एक बर्तन में पानी रखा है तो उसका लेवल कम हो रहा है और वेपर्स का लेवल बढ़ रहा है। लेकिन एक टाइम पीरियड के बाद आपको ऐसा दिखने लगेगा कि अब वाटर का लेवल कम नहीं हो रहा है और वेपर का लेवल बढ़ नहीं रहा है। तो आप बोलेंगे सर यहां पर कौन सी सिचुएशन आ गई, इक्विलिब्रियम वाली आ गई। लेकिन हमेशा आप देखो इक्विलिब्रियम को इस डबल हेडेड एरो से लिखा जाता है। Why this double headed arrow? इसका मतलब ये होता है that rate of forward reaction is equal to the rate of backward reaction. यानी जितनी स्पीड से वाटर वेपर में कन्वर्ट होगा उतनी स्पीड से अब वेपर वापस से वाटर में कन्वर्ट होने लगा है। और इस स्टेट को कौन सी स्टेट बोलते हैं? This state is called as equilibrium. इसे ही इक्विलिब्रियम बोला जाता है मेरे प्यारे बच्चों। क्या ये बात समझ में आ रही है? So this process is called as equilibrium process. क्या ये बात समझ में आ गई? क्या इसके अंदर किसी तरीके की कोई दिक्कत ना? प्यारे बच्चों ये प्रोसेस कैसी हो रही है आप देखो, एक लिक्विड अपने वेपर फॉर्म में यानी गैशियस फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है, तो इस तरीके के कन्वर्जन को हम बोलेंगे फिजिकल इक्विलिब्रिया या फिजिकल इक्विलिब्रियम। ये किस प्रकार का इक्विलिब्रियम दिखाई पड़ रहा है? फिजिकल टाइप का, मतलब यहां पर कोई केमिकल रिएक्शन नहीं हो रही है, यहां पर कोई केमिकल रिएक्शन नहीं हो रही है। केमिकल रिएक्शन के अंदर पूरी की पूरे कंपाउंड की कंसिस्टेंसी या उसके एटम्स का रेशो बदल जाता है, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, वाटर H2O के फॉर्म में था, बस पहले लिक्विड था, अब वो वेपर फॉर्म में चला गया है और इन दोनों के बीच में इक्विलिब्रियम बन गया है। तो इसे फिजिकल प्रोसेस बोलेंगे। फिजिकल प्रोसेस कब यूज करी जाएगी? जब आप सॉलिड को लिक्विड में बदल दोगे और लिक्विड सॉलिड में चला जाएगा, या आप लिक्विड को गैस में बदल दोगे और गैस लिक्विड में चला जाएगा, या आप सॉलिड को गैस में बदल दोगे और गैस वापस सॉलिड में चला जाएगा। इन प्रोसेसेस को बोलेंगे फिजिकल इक्विलिब्रियम। ठीक उसी तरह कभी-कभी आपको यह देखने को मिलेगा कि आपके पास में रिएक्टेंट है, मतलब आपने केमिकल रिएक्शन शुरू कर दी है अब, और रिएक्टेंट अब आपका कन्वर्ट हो रहा है किसके अंदर, प्रोडक्ट के अंदर। तो जब आप केमिकल रिएक्शन की शुरुआत करोगे तो शुरू में तो रिएक्टेंट की मात्रा सबसे ज्यादा होगी, शुरुआत में तो रिएक्टेंट की मात्रा बहुत ज्यादा होगी। मान लो मेरे पास में हंड्रेड परसेंट रिएक्टेंट है तो शुरू में प्रोडक्ट तो जीरो परसेंट होगा, लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतेगा, जैसे जैसे टाइम बीतता चला जाएगा, टाइम आगे बढ़ता चला जाएगा, इसका परसेंटेज कम होता जाएगा और प्रोडक्ट का परसेंटेज बढ़ता जाएगा। लेकिन अगेन इसके अंदर ये होगा कि एक टाइम पीरियड के बाद, एक टाइम पीरियड के बाद जब दोनों मान के चलो पचास पचास हो गए, उसका चलो ये बचा बीस परसेंट, ये बचा अस्सी परसेंट, मतलब आप देखो टाइम बढ़ता गया, रिएक्टेंट की मात्रा कम होती गई, प्रोडक्ट की मात्रा बढ़ती गई, लेकिन अब, अब कोई चेंज नहीं हो रहा है। अब आप रिएक्शन को दस मिनट बाद देखो, पचास मिनट बाद देखो, सौ मिनट बाद देखो, हजार मिनट बाद देखो, कोई चेंज नहीं आ रहा है। रिएक्टेंट जितना था उतना है, प्रोडक्ट जितना था उतना है, ना तो एक परसेंट ये बढ़ रहा है ना कम हो रहा है, ना ये बढ़ रहा है ना कम हो रहा है। मतलब अब रिएक्शन काय में आ गई है, इक्विलिब्रियम में आ गई है, यानी कि rate of forward reaction becomes equal to rate of backward reaction. जितनी रेट से रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है उतनी ही रेट से प्रोडक्ट वापस टूट के क्या बना रहा है, रिएक्टेंट। और यहां वाली स्टेट को क्या बोलेंगे, ये बन गई इसकी इक्विलिब्रियम स्टेट। क्या ये बात समझ में आ गई प्यारे बच्चों? हमेशा ध्यान रखना अलग अलग रिएक्शन की ये इक्विलिब्रियम स्टेट अलग अलग होती है, कुछ देर बाद मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? क्या इसके अंदर कोई दिक्कत? अच्छा, जब कभी भी हम लोग केमिकल रिएक्शन करेंगे, जब कभी भी हम लोग केमिकल रिएक्शन करेंगे तो केमिकल रिएक्शन का जो रेट रहेगा will always depend on the nature of the reactant. मतलब यहां पर आपने रिएक्टेंट किस प्रकार का लिया है, क्या रिएक्टेंट हाईली रिएक्टिव है? अगर रिएक्टेंट हाईली रिएक्टिव होगा तो जल्दी जल्दी प्रोडक्ट बना देगा, अगर रिएक्टेंट हाईली रिएक्टिव नहीं हुआ तो वो धीरे धीरे प्रोडक्ट बनाएगा। और दूसरा, आपने रिएक्शन के लिए क्या कंडीशंस ली है, कंडीशंस ऑफ रिएक्शन। जैसे आप लोग सब जानते हो कि कई ऐसी केमिकल रिएक्शन होती है जिसका टेम्परेचर बढ़ा दो तो उनका रेट बढ़ जाता है। समझ में आ रही? जैसे फॉर एग्जांपल आपको आ, पानी में शक्कर घोलनी है, तो अगर आप पानी में शक्कर घोल के उसको स्टर करेंगे तो पांच मिनट तक घुमाना पड़ेगा, लेकिन अगर पानी गर्म है तो उसमें शक्कर जल्दी घुल जाएगी। तो यहां पर केमिकल रिएक्शन का फॉरवर्ड और बैकवर्ड रेट किस पर डिपेंड करेगा? ये इक्विलिब्रियम में जितनी स्पीड से प्रोडक्ट बनेगा उतनी स्पीड से रिएक्टेंट बनेगा। डिपेंड किस पर करेगा? तो ये डिपेंड करेगा कि आपके रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, आई मीन रिएक्टेंट का नेचर कैसा है और रिएक्टेंट को आपने क्या कंडीशन दी है।
जब कभी भी केमिकल रिएक्शन में इस तरीके की EQUILIBRIUM स्टेट आ जाती है, इसे नाम दिया जाता है डायनेमिक EQUILIBRIUM। क्या नाम दिया जाता है? Dynamic equilibrium। डायनेमिक EQUILIBRIUM का मतलब यह होता है कि आप जब रिएक्शन को दूर से ऑब्जर्व करोगे तो आपको इस EQUILIBRIUM स्टेट पे लगेगा, इट लुक्स लाइक, ये आपको देखकर ऐसा लगेगा कि रिएक्शन जो है वो स्टॉप हो गई। It look like that reaction has been stopped, reaction पूरी तरीके से रुक चुकी है। लेकिन क्या असलियत में रिएक्शन रुकेगी? नहीं, असलियत में रिएक्शन हो रही है, यानी रिएक्टेंट लगातार टूट के प्रोडक्ट बन रहा है या रिएक्टेंट लगातार जुड़ के प्रोडक्ट बन रहा है, लेकिन उसी समय उसी स्पीड से और उसी मात्रा में प्रोडक्ट वापस से टूट के रिएक्टेंट बना रहा है। यानी आप जितनी मात्रा में, जितनी क्वांटिटी में EQUILIBRIUM स्टेट पर आ जाने के बाद आप रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाओगे, ठीक उसी समय उतनी स्पीड से उतनी मात्रा में प्रोडक्ट वापस टूटकर क्या बना देगा आपका रिएक्टेंट। तो इस कंडीशन को बोलते हैं डायनेमिक EQUILIBRIUM। समझ में आ रही है बात आपको? मतलब डायनेमिक EQUILIBRIUM एक ऐसी स्टेट है, मैं आपको इसको एक बहुत अच्छे तरीके से इमेजिन करवा सकता हूं। ये एक ऐसी स्टेट है जिसमें फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में पानी की पंपिंग मशीन है, एक पानी की हमारे पास में मोटर है, एक पानी की हमारे पास में मोटर है। हमने एक टंकी ले ली, टंकी में पानी भर दिया हम लोगों ने, हमने यहां पर मोटर लगा दी। ये मोटर क्या कर रही है, यहां से पानी सक कर रही है, ये मोटर यहां से पानी सक कर रही है और यहां से इस पानी को वापस से टंकी में डाल रही है। तो ये आउटलेट हो जाएगा और ये इनलेट हो जाएगा। तो आप जब पास में खड़े रहेंगे तो आपको मोटर चलने की आवाज आएगी, आपको ये टंकी में पानी गिरने की आवाज आएगी, यहां से पानी सक होता हुआ दिखाई देगा। तो यहां आपको लगेगा कि प्रोसेस चालू है, लेकिन अगर आप इसको दूर से देखेंगे, यानी इस प्रोसेस को अगर आप बहुत दूर से देखेंगे तो आप बोलोगे यार पानी का लेवल तो मेंटेन्ड है, पानी का लेवल तो मेंटेन्ड है, पानी का लेवल ना तो बढ़ रहा है ना कम हो रहा है, तो शायद ये मोटर बंद होगी। लेकिन जब आप पास में खड़े होगे तो आपको दिखेगा कि लगातार नया पानी अंदर जा रहा है और वो पानी वापस से इसमें गिर रहा है, फिर नया पानी अंदर जा रहा है, वो वापस गिर रहा है, नया पानी अंदर जा रहा है। ठीक उसी तरह यहां पर भी होगा, रिएक्टेंट टूट के नया प्रोडक्ट बनेगा और पुराना प्रोडक्ट टूट के नया रिएक्टेंट बनेगा। समझ रहे हैं बात को? कोई दिक्कत तो नहीं इसके अंदर? जरा इतना एक बार ऑब्जर्व कर लो।
ठीक है, कोई परेशानी इतने के अंदर? ध्यान से इसको देख लिया। अच्छा, एक बात मैं आपको और बता दूं, ये जब भी इक्विलिब्रियम होता है तो आप एक बहुत अच्छी बात मैं आपको इमेजिन कराता हूं। हमेशा एक बात ध्यान रखना, जब आप चीजों को खुद इमेजिन करते हो तो वो आपको ज्यादा अच्छी याद रहेगी। अगर आप किसी चीज को एनिमेटेड फॉर्म में या अगर आप किसी चीज को आपको कोई परोस के दे देगा तो मुझे नहीं लगता उतना मजा आ पाएगा आपको, क्योंकि जैसे मैं अगर किसी चीज को इमेजिन करता हूं तो वो मेरे माइंड में हमेशा के लिए रह जाती है। तो हमेशा ध्यान रखना, आप कैसे भी पढ़ो, अगर आप बुक पढ़ रहे हो तो बुक के अंदर डायग्राम क्यों दिए जाते हैं, ताकि आप विजुअलाइज कर सको। इसलिए मेरी हमेशा एक कोशिश होती है कि मैं आपको विजुअलाइज कराऊं, इसलिए अपने वीडियो थोड़े लंबे हो सकते हैं। तो गाइज लंबे वीडियो का आप चिंता मत करो, लेकिन जब तक आप चीजों को इमेजिन नहीं करोगे खुद से, कोई आपकी मदद नहीं कर सकता। प्यारे बच्चों चलो, तो यहां पर आप देखो मैंने इसके अंदर शुगर मिला दी, तो ये क्या है, ये शुगर प्लस वाटर का एक सॉल्यूशन है। और ये बिल्कुल कैसा सॉल्यूशन है, सैचुरेटेड। ये ध्यान रखना कैसा सॉल्यूशन है, सैचुरेटेड। मतलब अब अगर आप इसमें एक शक्कर का नया दाना भी डालोगे तो वो डिसॉल्व नहीं होगा, ये सैचुरेटेड है। यानी इस वाटर की जितनी कैपेसिटी थी शुगर को अपने अंदर डिसॉल्व करने की, ये उतनी अपने अंदर डिसॉल्व कर चुका है। लेकिन फिर भी मैंने कोशिश करी कि मैं एक नया दाना शक्कर का इसमें डाल के देखूं, तो मैंने एक शक्कर का नया क्यूब इसके अंदर डाल दिया। तो अब आपको क्या लगेगा, देखने पे आपको ये लगेगा कि क्यूब नीचे गया और ये क्यूब नीचे जाके यहां पर सेटल हो गया, लगेगा कि नहीं आप लोगों को? लेकिन एक बात बताऊं, ये क्यूब जो आपने डाला था ये न्यू था, लेकिन ये जो डिपॉजिट हुआ है ये ओल्ड है। मतलब, मतलब ये शक्कर का वो दाना होगा जो सबसे पहले डिसॉल्व हुआ है। ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है, प्लीज इस बात को ध्यान रखिएगा। तो जैसे ही नया शक्कर का दाना आएगा ये डिसॉल्व हो जाएगा, लेकिन जो सबसे पहले शक्कर का दाना डिसॉल्व हुआ था वो यहां पर रिक्रिस्टलाइज हो जाएगा, यानी कि वापस से अपीयर हो जाएगा, आपको वापस से दिखने लगेगा। तो नया वाला घुल जाएगा, पुराना वाला रिक्रिस्टलाइज होकर आपके सामने आ जाएगा। तो ये अब इक्विलिब्रियम की पोजीशन बन गई। तुम एक नया शुगर का मॉलिक्यूल डालोगे तो पुराना वापस से अपने रूप में आ जाएगा, नया पानी के अंदर घुल के सॉल्यूशन बना लेगा तो पुराना वाला वापस से बाहर आके शुगर बना लेगा। तो अब ये इक्विलिब्रियम की कंडीशन बन गई। क्या ये बात समझ में आ गई मेरे प्यारे बच्चों? तो इक्विलिब्रियम एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है।
ठीक है, चलो ये एग्जाम्पल क्लियर हो गया। हाँ, अब वापस से हम लोग इस चीज पर आते हैं, वापस से हम लोग इस चीज पर आते हैं प्यारे बच्चों। सो, आप यहां पर देखो इस तरीके की पोजीशन को हमने डायनेमिक equilibrium बोल दिया। अच्छा, अब यहां पर हो क्या रहा है सर? यहां पर केमिकल रिएक्शन हो रही है, तो इस तरीके के equilibrium को हम लोग क्या बोलेंगे? It is called as chemical equilibrium. उसके पहले वाले को क्या बोला था? फिजिकल equilibrium. वहां पर स्टेट बदल रही थी, लेकिन यहां पर तो पूरा का पूरा रिएक्टेंट बदल चुका है प्रोडक्ट में, पूरी केमिकल प्रॉपर्टी, पूरी प्रॉपर्टीज चेंज हो गई है। तो इस तरीके के को हम बोलेंगे chemical equilibrium. क्या बात समझ में आ गई प्यारे बच्चों? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब प्यारे बच्चों इसको समझते हुए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अभी ये सब Introduction चल रहा है, अभी ये सब Introduction चल रहा है और आप लोगों को आराम से सब चीजें समझ में आ जाएगी, क्योंकि ये तुम्हारे प्यारे सर का वादा है तुमसे। चलो अब एक बात देखो, इन equilibrium, इन equilibrium जनरली हम लोग यहां पर chemical equilibrium की बात करते हैं। सर फिजिकल की बात क्यों नहीं करते? फिजिकल तो क्या नेचुरल फिनोमिनन टाइप का है, केमिकल हमें करना होता है, हम लेबोरेटरी में करते हैं, तो हम लोग यहां पर equilibrium में यूजुअली केमिकल की बात करेंगे। अब मान लो केस वन, मान लो यहां पर आपके पास में क्या है, केस वन। तो इस केस वन में हम लोग बात करते हैं कि लेट से आपकी एक प्रोसेस स्टार्ट हुई, एक ए नाम का रिएक्टेंट बी नाम के प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है लाड लो। तो जब टाइम जीरो मिनट पर था तो रिएक्टेंट आपके पास में ऑब्वियस सी बात है हंड्रेड परसेंट होगा। चलो रिएक्टेंट को आर कर लो, प्रोडक्ट को पी कर लो, और आपके पास में यहाँ पर प्रोडक्ट कितना होगा इस टाइम पीरियड पे? ऑब्वियस सी बात है zero percent. Now let's say time आगे बढ़ा और टी सेकेंड्स पर पहुंच गया। यहां पर आपने देखा कि रिएक्टेंट आपके पास में सिर्फ टेन परसेंट ही बच रहा है और प्रोडक्ट आपके पास में नाइन्टी परसेंट हो गया। अब आप और आगे बढ़े, आपने मान लो, चलो इसको मैंने माना टेन सेकेंड, टेन मिनट्स, अब मैं ट्वेंटी मिनट्स पर देख रहा हूं कोई चेंज ही नहीं आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि हो ना हो यहां वाली कंडीशन पे केमिकल रिएक्शन कहां आ चुकी है, EQUILIBRIUM पर आ चुकी है। मतलब इस कंडीशन में आपकी रिएक्शन कहां पहुंच चुकी है? EQUILIBRIUM पे। अब आप देखो, आपने 10 मिनट बाद रिएक्टेंट देखा, 10 मिनट बाद आपने प्रोडक्ट देखा, किसी तरह का कोई चेंज आपको रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के कंसंट्रेशन में नहीं मिल रहा है। दैट मींस जैसे ही एक रिएक्टेंट टूट के प्रोडक्ट बनाता होगा, जैसे ही एक परसेंट रिएक्टेंट टूट के प्रोडक्ट बनाता होगा, ठीक उसी समय, ठीक उसी समय एक परसेंट प्रोडक्ट वापस से टूटकर रिएक्टेंट बना देता होगा, क्योंकि मैंने आपसे कहा था ये प्रोसेस लगातार चलती रहती है। तो ये प्रोसेस अब लगातार चलेगी, और लेकिन कहां चलेगी? अब ये चलेगी एट EQUILIBRIUM। मतलब जिस स्पीड से, जिस रेट से, rate of forward reaction, what do you mean by forward reaction? Forward reaction का मेरा मतलब है conversion of R into P, इसको मैंने फॉरवर्ड रिएक्शन बोला, becomes equal to, becomes equal to rate of backward reaction, यानी conversion of, conversion of product into reactant. मतलब अब यहां पर रिएक्शन आपकी टाइम आ गई EQUILIBRIUM पे। क्या पॉइंट समझ में आया प्यारे बच्चों? तो ये हो गई आपका केस वन। सर ये तो आपने वही बात बता दी, लेकिन यहां पर आप रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की मात्रा देखो, यहां पर प्रोडक्ट की मात्रा बहुत ज्यादा हाई है। मतलब रिएक्शन EQUILIBRIUM पे कब आई? When the quantity of reactant remains almost negligible, remains almost negligible. मतलब यहां पर मेरे कहने का मतलब यह है कि रिएक्शन लगभग लगभग पूरी खत्म हो जाती, लगभग लगभग पूरी खत्म हो गई है। भाई रिएक्शन ये खत्म में कब मानता? जब रिएक्टेंट जीरो परसेंट बचता और प्रोडक्ट हंड्रेड परसेंट बन जाता। लेकिन क्योंकि रिएक्शन EQUILIBRIUM में आ गई, इसका मतलब यह है कि रिएक्टेंट जीरो परसेंट तो कभी नहीं होगा। अगर रिएक्टेंट जीरो परसेंट हो गया तो, तो रिएक्शन कंप्लीट हो गई, EQUILIBRIUM में आने का कोई सवाल ही नहीं। तो EQUILIBRIUM में सिर्फ वही रिएक्शन आ पाएगी ना मेरे प्यारे बच्चों जो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट ना हो। तो फिर अगर हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं हो रही है तो क्या होगा? तो पहला केस आएगा कि रिएक्शन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई, मतलब ये रिएक्शन क्या हुआ, ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है, आपको ऑलमोस्ट मैक्सिमम सारा सारा प्रोडक्ट मिल गया है, बस रिएक्टेंट थोड़ा सा बचा है और प्रोडक्ट थोड़ा सा और बन सकता था लेकिन EQUILIBRIUM पे आ गया। तो बेटा इस कंडीशन को बोलेंगे केस वन। क्या? जब रिएक्टेंट की quantity becomes very smaller than product की क्वांटिटी, कब? ये सब कब हो रहा है? एट EQUILIBRIUM. अच्छा, तो ऐसी प्रोसेसेस को क्या बोलेंगे? तो बेटा हम लोग यहां पर एक बात ध्यान रखेंगे कि such reaction favours product formation, यानी जब आपको ऐसा दिखे कि आपका प्रोडक्ट का quantity is very high and reactant की क्वांटिटी इज वेरी लो, जैसे ये, या ऐसा भी हो सकता है कोई रिएक्शन 99% कंप्लीट हो गई हो और रिएक्टेंट 1% ही रहा हो, ऐसा भी हो सकता है। मतलब आप इसको ऐसा भी मान सकते हो कि अब शायद रिएक्टेंट 1% है और प्रोडक्ट 99% है, तो ये भी चलेगा, ये भी चलेगा। लेकिन आप समझ गए ना मेरी बात को, मेरी बात समझ में आ रही है ना आपको कि रिएक्टेंट की क्वांटिटी बहुत कम हो और प्रोडक्ट की क्वांटिटी ज्यादा हो, यानी प्रोडक्ट की क्वांटिटी रिएक्टेंट से कम हो, तब मैं कहूंगा कि ये रिएक्शन क्या फेवर कर रही है, this reaction favours the product formation, यानी ये रिएक्शन चाहती है कि प्रोडक्ट बने और खूब सारा बने, और इसीलिए ऐसी रिएक्शंस को हम लोग क्या बोलते हैं, such reactions are always called as या always said to be moving in forward direction. ये रिएक्शन कहां मूव कर रही है, this reaction is moving in forward direction, और फिर बहुत बाद में आकर इसने क्या अचीव करा, EQUILIBRIUM. क्या ये बात समझ में आ गई? तो इस रिएक्शन को आप ऑलमोस्ट कंप्लीट मानेंगे जब रिएक्टेंट की क्वांटिटी नेग्लिजिबल रह जाए, उसके बाद EQUILIBRIUM आए, मतलब ये रिएक्शन फेवर कर रही है प्रोडक्ट फॉर्मेशन को, मतलब ये रिएक्शन बड़े आराम से फॉरवर्ड डायरेक्शन में बढ़ जाएगी, कोई चिंता वाली बात आपको नहीं रहेगी। ठीक है, केस वन क्लियर हुआ? कोई परेशानी मेरे प्यारे बच्चों? चलिए, बहुत शानदार। अब केस नंबर टू की तरफ चलते हैं। Let's talk about case two. अब प्यारे बच्चों, यहां पर आप लोगों को एक अजीब सी चीज दिखेगी। यहां पर आप लोगों को रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की इनिशियल क्वांटिटी तो डेफिनेटली 0% ही दिखाई देगी, इनिशियली आपको 0% ही दिखाई देगी। फिर चलो माना टाइम बीत गया 10 मिनट, रिएक्टेंट बचा 90%, प्रोडक्ट बचा 10%। फिर मैंने रिएक्शन को ऑब्जर्व किया 20 मिनट बाद, अरे रिएक्टेंट तो अब भी 90% है, प्रोडक्ट अभी भी 10% है। मतलब हो ना हो इस कॉन्सेंट्रेशन पर आते ही जब रिएक्टेंट 90% रह जाएगा, प्रोडक्ट 10% बन चुका होगा, रिएक्शन कहां आ चुकी है? अपने इक्विलिब्रियम पॉइंट पर आ चुकी है। मतलब rate of forward reaction becomes equal to rate of backward reaction, यानी यहां पर rate of forward reaction equal हो गया किसके? रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन के। यानी अब जैसे ही एक परसेंट रिएक्टेंट टूटेगा, एक परसेंट नया प्रोडक्ट बनाने के लिए ठीक उसी समय उतनी ही स्पीड से, उतनी ही स्पीड से, उतने ही रेट से ठीक उसी टाइम एक प्रोडक्ट वापस से टूटेगा ताकि एक परसेंट नया रिएक्टेंट बना दे और वैल्यू वापस से बैलेंस हो जाएगी। क्या ये बात समझ में आई? तो आप यहां पर देखो, ये नया रिएक्टेंट टूटा और नया प्रोडक्ट बनाया, तो ये पुराना वाला प्रोडक्ट टूटा, ये ओल्ड वाला प्रोडक्ट होगा जो टूट के आपको नया वाला रिएक्टेंट बना रहा है। मतलब प्रोसेस चल रही है, नया रिएक्टेंट टूट के नया प्रोडक्ट बना रहा है, पुराना प्रोडक्ट टूट के नया रिएक्टेंट बना रहा है, प्रोसेस चल रही है। मतलब कहां आ चुकी है? इक्विलिब्रियम पे, या मैं कहूं डायनेमिक इक्विलिब्रियम पे रिएक्शन चले जा रही है। जब तक आप नहीं रोकोगे ये प्रोसेस होती रहेगी, जब तक आप इसको सारी कंडीशन प्रोवाइड करोगे रिएक्शन होती रहेगी। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुई? क्या हुई प्रॉब्लम? यहां पर रिएक्टेंट की क्वांटिटी ज्यादा है और प्रोडक्ट की क्वांटिटी कम है, तो हम यहां पर बोलेंगे दैट रिएक्शन इज ऑलमोस्ट, और सिंपल भाषा में बोले तो incomplete. Reaction is almost incomplete. Reaction पूरी हुई नहीं। क्यों इनकम्प्लीट है? आप इसे इनकम्प्लीट क्यों मान रहे हैं? Due to the very less formation, due to the very less formation of product. यहां पर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन लगभग ना के बराबर हुआ है। यहां पर रिएक्टेंट से ज्यादा, प्रोडक्ट से ज्यादा आपके रिएक्टेंट की क्वांटिटी बच रही है, तो ये रिएक्शन ऑलमोस्ट इनकम्प्लीट कंसीडर की जाएगी। ये रिएक्शन ऐसी बोली जाएगी कि ये रिएक्शन हुई ही नहीं, इट इज ऑलमोस्ट इनकम्प्लीट। ठीक, तो प्यारे बच्चों आप ऐसा बोल सकते हैं that this reaction favours R formation. यानी अगर आप इस रिएक्शन को देखो तो आर ज्यादा स्टेबल है, तभी तो पी में कन्वर्ट नहीं हो रहा। याद करो थर्मोडायनेमिक्स में भी सिखाया था कि आपका रिएक्टेंट यहां पर ज्यादा स्टेबल होगा, इसकी गिब्स एनर्जी ज्यादा नेगेटिव होगी, तभी तो ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं हो रहा है। तो ये रिएक्शन में आर ज्यादा स्टेबल है, इसलिए आर के फॉर्मेशन को ये फेवर करेगी। मतलब रिएक्शन क्या बोलना चाहिए, रिएक्शन इज बैकवर्ड सपोर्टिंग या it is backward favouring reaction. ये क्या फेवर कर रही है, ये बैकवर्ड रिएक्शन को फेवर कर रही है। मतलब अगर मैं इस रिएक्शन को उल्टा करके लिख दूं कि मैं प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बनाऊं, और अगर मार्केट से 100% रिएक्टेंट की जगह मार्केट से मैं डायरेक्ट प्रोडक्ट खरीद लाऊं और उसको रिएक्टेंट में बदलने की कोशिश करूं, तो वो आराम से रिएक्शन शुरू हो जाएगी और यहां पर प्रोडक्ट एक समय के बाद 10% रह जाएगा और रिएक्टेंट 90% बन जाएगा। मतलब जैसे तुम रिएक्शन को रिवर्स करोगे वैल्यूज भी रिवर्स हो जाएगी, फिर ये आगे की तरफ बढ़ेगी। लेकिन अभी, अभी के सिनेरियो को देखकर आपको क्या लग रहा है कि रिएक्टेंट टूटता ही है प्रोडक्ट बनाने के, लेकिन प्रोडक्ट वापस से रिएक्टेंट में चला जाता है। मतलब रिएक्टेंट के प्रोडक्ट बनने से ज्यादा प्रोडक्ट का रिएक्टेंट बनना फेवर है, इसलिए यहां पर आप देखो ये बहुत जल्दी इक्विलिब्रियम में आ गया। प्रोडक्ट बनता है और टूट जाता है, बनता है और टूट जाता है, मतलब इसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ ही नहीं पा रहा है, क्योंकि यहां पर रिएक्टेंट का फॉर्मेशन ज्यादा फेवरेबल है, यानी रिएक्शन पीछे जाना ज्यादा पसंद कर रही है बजाय आगे जाने के। तो ये हो जाएगा आपका केस नंबर 2। समझ में आ रही है <clears throat> प्यारे बच्चों? इसको भी जरा नोट कर लो, ठीक है। चलो good, last case, case number 3। अब आप समझ ही गए होंगे, मेरे प्यारे बच्चे इतने इंटेलिजेंट है कि वो खुद ही समझ जाते हैं। अब यहां पर क्या होगा, ऑलमोस्ट इक्वल होगा रिएक्टेंट भी और प्रोडक्ट भी, इनका कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगा, ऑलमोस्ट इक्वल हो जाएगा। सो केस नंबर 3 में आप ऐसा बोल सकते हैं कि टाइम 10 मिनट के बाद ऑलमोस्ट 50% ये है, ऑलमोस्ट 50% ये है। 20 मिनट बाद देखोगे तो भी कोई बदलाव नहीं आएगा, 1000 मिनट बाद देखोगे तो भी कोई बदलाव नहीं आएगा। यानी यहां पर इक्विलिब्रियम क्या आ गया, 50-50%, यानी when the quantity of reactant and product is Almost equal. I am not saying कि ये 50-50% ही होगा, बट ये ऑलमोस्ट इक्वल होगा। फॉर एग्जाम्पल ये 45 रहे, ये 55 हो जाए, या ये 55 रहे, ये 45 हो जाए, ये 59 रहे तो ये 41 रहे, ऑलमोस्ट आसपास इक्वल हो, बहुत ज्यादा जमीन आसमान का फर्क ना हो। तो इस केस में ये वाली कंडीशंस मेंटेन रहेगी। समझ में आ रही है बात आप लोगों को? तो ये बीच वाली कंडीशन हो गई। यहां पर आप ऐसा भी बोल सकते हो कि रिएक्शन जो है फेवर्स बोथ द डायरेक्शन। यहां पर क्या हो रही है, रिएक्शन फेवर्स बोथ, यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन को भी एंड बैकवर्ड डायरेक्शन को भी। 50% ये बन रहा है, 50% ये बन रहा है। तो आप रिएक्शन उल्टी भी कर दोगे तो भी कोई फर्क नहीं रहेगा। आप प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बनाओगे तो भी 50% बनेगा, आप रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाओगे तो वो भी 50% रहेगा। ठीक है। ए, नीले गगन के तले धरती का पैर पले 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 पले। ठीक है, कोई परेशानी? अब आज इंट्रोडक्शन लेने के बाद एक बात मैं आपको और बता देता हूं कि जब कभी भी हम केमिकल रिएक्शंस इंडस्ट्रियल लेवल पर करेंगे या मैं कहूं लेबोरेटरी लेवल पर भी करेंगे, तो हमें एक बात का ध्यान रखना है कि हमें नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाना है। मतलब अगर आपका रिएक्टेंट से प्रोडक्ट नहीं बन रहा है तो उसे कैसे बनाना है ये मैं बताऊंगा। तो यहां पर इस चैप्टर को पढ़ने का मेजर रीजन क्या है कि हम यहां पर ऑप्टिमाइजेशन करना चाह रहे हैं। हम लोग चीजों को क्या करना चाह रहे हैं, ऑप्टिमाइज करना चाह रहे हैं। We are going to optimize the conditions, क्योंकि मैंने आपको शुरुआत में ही कहा था कोई भी केमिकल रिएक्शन किस पर डिपेंड कर रही है, एक तो नेचर ऑफ रिएक्टेंट पर और दूसरा किस पर डिपेंड कर रही है, रिएक्शन की कंडीशंस पर, जैसे कि क्या टेम्परेचर है, क्या प्रेशर है, कितने मोल्स है, एक्सेट्रा। तो अगर हम इन कंडीशंस को ऑप्टिमाइज करें तो हम इक्विलिब्रियम को भी आगे पीछे शिफ्ट कर सकते हैं। हम आगे चल के सीखेंगे, हम आगे चल के इस चीज को देखेंगे कि अगर एक ऐसी रिएक्शन है जो 50-50% पर इक्विलिब्रियम पर आ गई है, तो अगर मैं इसके साथ खिलवाड़ करूंगा तो इसके इक्विलिब्रियम के साथ भी खिलवाड़ हो जाएगा। तो यानी हम लोग इस चैप्टर को इसलिए पढ़ रहे हैं कि अगर ऐसी कोई रिएक्शन जो हम चाहते हैं कि ये हो जाए, लेकिन अगर वो नहीं हो पा रही है, वो इक्विलिब्रियम में आ जा रही है, तो फिर हम उसके नेचर के साथ, कंडीशंस के साथ खिलवाड़ करेंगे, ऑल्टरेशन करेंगे और हमारा डिजायरेबल प्रोडक्ट बना के देखेंगे। तो गाइस अगले वीडियो में हम लोग फिजिकल प्रोसेस के बारे में बात करेंगे कि जब सॉलिड लिक्विड में कैसे इक्विलिब्रियम बनेगा, लिक्विड गैस में कैसे बनेगा, गैस सॉलिड के बीच में कैसे बनेगा, लाइकवाइज, और फिर इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे। थोड़ा बड़ा चैप्टर है बट आई होप कि हम इसको अक्टूबर एंड तक पूरा कर लें। तो चलो गाइज इसको नोट कर लीजिएगा, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। यार प्लीज Gravity Circle चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, because we are not going really good. I am feeling so कि जितना हम इनपुट लगा रहे हैं उतना आउटपुट नहीं आ पा रहा। तो चलो यार शेयर करो अपने मृत्युंजय सर के लिए, लाइक करके आना वीडियो को और कमेंट सेक्शन में कोई डाउट हो तो लिख देना। एंड चलिए गाइस चैप्टर पूरा प्योरा थ्योरेटिकल ज़्यादा रहेगा और जो न्यूमेरिकल वगैरह यानी पोर्शन जहां पर जो आएगा वो मैं वैसा आपको करवा दूंगा, चिंता मत करो, बस पढ़ाई करो, मैं तुम्हारे साथ हूं। तो bye bye, have a great day मेरे प्यारे बच्चों, टेक केयर।